Hello my YouTube family, hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं आप लोग का सिकंदर सलमानी लेके आप लोगों के लिए फिर से एक और एडवांस हेयर स्टाइलिंग की क्लास। सो दोस्तों आज की जो क्लास है ये भी बहुत अमेजिंग होने वाली है, इसको भी मैं बहुत डिटेल में बताने वाला हूँ। तो अगर मेरे चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना सो that जितनी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है आपको मिलती रहे। लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की ये ब्यूटीफुल सी हेयर स्टाइलिंग को शुरू करते हैं। सो, एक बार दोस्तों आप लोग सेक्शनिंग देख लीजिए। ईयर टू ईयर निकाल के मैंने पफ वाला सेक्शन लॉक कर लिया है। पोनी बना के यहाँ पे मैं एक्सटेंशन एप्लीकेशन कर रहा हूँ। एक्सटेंशन को आप देख सकते हो मैं कैसे लगा रहा हूँ। पोनी वाले एरियाज़ के ऊपर ही मैं इनको टिक टैक को लॉक कर रहा हूँ। इसी तरीके से आप भी लॉक करेंगे और बहुत पक्के से लॉक हो जाते हैं। अब हम पफ बना रहे हैं। पफ के लिए मैंने वही अपने बेसिक सेक्शन लिए हैं और दो से तीन सेक्शन में मैं अच्छे से बैककॉमिंग करूँगा। बाकी वाले एरिया को मैं हल्की बैककॉमिंग करके इसके ऊपर फिलअप करते हुए पफ रेडी करूँगा। यहाँ जो मैं पफ बना रहा हूँ नॉन थ्री डी बना रहा हूँ, यानी कि यहाँ मैंने थ्री डी नहीं बनाया है, प्लेन पफ बनाया है और उसको मैंने लॉक कर दिया है उसी एरिया पे जहाँ मैंने पोनी बनाई है। पोनी वाले एरिया पे ही हम इसे लॉक करेंगे। उसके अलावा फिर साइड्स वाले जो बाल हैं हमारे उनको भी हम बिल्कुल वहीं पे ले जाके पोनी वाले एरिया पे लॉक करेंगे। ये अदर साइड वाला जो एरिया है इसको भी मैं पोनी वाले एरिया पे ही लॉक करूँगा, यानी कि जो हमारा बेस बना है पोनी का और जहाँ हमने एक्सटेंशन लगाई है यूजली वहीं पे ही हम पूरा पफ बना के लॉक करने वाले हैं। और जो मैं लॉक करने के लिए पिन यूज़ कर रहा हूँ, जूड़ा पिन से मैं लॉक कर रहा हूँ दोनों साइड से पफ को, और जो बीच से मैंने पफ को लॉक किया है वो मैंने वहाँ पे अपना बॉब पिन से लॉक किया है। अब यहाँ पे हम लोग क्राउन एरिया के अंदर सेक्शन बना रहे हैं, तो आप देख सकते हो क्राउन एरिया को मैंने कितना थिक छोड़ा है, यानी कितना डेंस छोड़ा है, सो that मैं अपनी क्रिएटिविटी जो फ्रंट पे करने वाला हूँ वो अच्छे से दिखाऊँ। ये फ्रंट सेट हर तरीके के लुक पे अच्छा लगता है, हर तरीके के पीछे में आप कुछ भी बनाओ उसके साथ ये बहुत अमेजिंग लगता है। टू साइडेड एस वे बोलते हैं इसको, और हम साइड इसके साथ फ्लिक भी प्ले करेंगे आगे की तरफ। और फ्लिक भी आप देख सकते हो मैंने काफ़ी मोटा थिक छोड़ा है। यूजली मैं जो फ्रंट फ्लिक सिखाता हूँ आप लोगों को वो मैं पतला सिखाता हूँ, मगर इस बार मैं थोड़ी मोटी लेयर छोड़ी हुई है आगे की तरफ। और यहाँ आप देख सकते हो मैं एक एक लेयर को ओवरलैप करते हुए यहाँ एस बना रहा हूँ। इसे एस वेव बोलते हैं, ये बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं और ये अच्छा लगता है। और ये वाला फ्रंट सेट आप यूजली हर तरीके के फॉरहेड पे दे सकते हो, बस जो आप फॉरहेड छोटा फॉरहेड हो उस पर ना दें, बड़े फॉरहेड पे आप अच्छे से दे सकते हो। और दोस्तों इस फ्रंट सेट को मैं जिस तरीके से लॉक कर रहा हूँ, इसे मैं अभी होल्ड कर रहा हूँ, अभी पिनअप नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो मैं स्प्रे भी यूज़ कर रहा हूँ अपना शॉर्ट स्कोप का, वही फाइव लेवल टाफ्ट वाला हेयर स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ जो बहुत अच्छा होल्ड देता है। आप यहाँ देख सकते हो मैं एक एक लेयर को बड़े वाले जूड़ा पिन से होल्ड कर रहा हूँ, लॉक नहीं कर रहा हूँ, यानी सपोर्ट ले रहा हूँ सिर्फ। और ये पूरा का पूरा फ्रंट सेट स्प्रे से ही टिक जाता है। उसके बाद आपको जो पिनअप करना हो तो वो भी इनसाइड करके पिनअप कर सकते हो, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप इस तरीके से इसको बनाते हुए बैक तक लेके जाएंगे और ये बहुत ब्यूटीफुल लगता है और पूरा इंग्लिश लुक देता है। तो जैसे कि मैं बोल रहा हूँ इंग्लिश लुक देता है, तो ये आप इंडो वेस्टर्न लुक मान के चल सकते हो। और जो गाउन हम क्लाइंट हमारे गाउन वेयर करते हैं या कोई ऐसी फंकी ड्रेस वेयर कर रहे हैं उसके ऊपर ये आप दे सकते हो, ये बहुत ब्यूटीफुल लगता है। अब बारी हमारे फ्रंट फ्लिक की। आप यहाँ फ्लिक देख सकते हो मैं किस तरीके से लॉक कर रहा हूँ, बहुत सिंपल है। आगे से मैंने उठाया और ये बहुत डेंस ले रखा है मैंने। यहाँ मैंने अपना सिल्वर पिन लगा दिया। इसको मैं अच्छे से फॉल करूँगा, अच्छे से नीचे की तरफ लेके आऊँगा।
आईब्रोज आर्च के ऊपर मैं इसको लेके आ रहा हूँ, हार्ड करते हुए नीचे की तरफ लॉक कर दूंगा और ये हमारा फ्लिक भी रेडी हो गया। इसके बाद हम बनाएंगे बैक और अभी ये पूरा का पूरा सिर्फ होल्ड किया हुआ है, मैंने कोई भी पिनअप नहीं किया है। और यहाँ पे मैं आपको ऊपर से थ्री लेयर उठा के ब्रेड बनाना बता रहा हूँ कि ऐसे आप जब ऊपर से एक्स्ट्रा बाल आएँ तो ऐसे आप ब्रेड बना के इसी का ही बेस बना सकते हो और इसी बेस के ऊपर आप पूरा बन बना सकते हो अपना।
इस ब्रेड को पूरे सर्कल पैटर्न में अपनी जितनी भी मैंने पोनी वाला एरिया है उस पर घुमा लिया है और यहाँ जल्दी से मैं जूड़ा पिन से इसको लॉक कर रहा हूँ। आप देख सकते हो मैं जूड़ा पिन से किस तरीके से टाइटली लॉक कर रहा हूँ और इसको ग्रिपली लॉक करने के बाद अब मैं एक एक लेयर उठा के यहाँ पे मैं बनाने वाला हूँ विंटेज वेव्स, मगर फिंगर वाले, यानी कि हम यहाँ पे टोंग से विंटेज नहीं बना रहे, हम यहाँ पे फिंगर से विंटेज बनाएंगे पतली पतली लेयर को लेते हुए। और यही सेम पैटर्न मैं पूरे के पूरे इस बन के अंदर फॉलो करने वाला हूँ। ये बहुत ब्यूटीफुल लगता है और ये फुल्ली एडवांस है, तो आप इसे अपने किसी भी क्लाइंट को देंगे, कुछ जो अलग ढूंढते हो, जो कुछ डिफरेंट काम मांग रहे हो, उन पे आप ये कर सकते हो। और हमें बहुत अच्छा लगेगा कि आप ये बना के हमें प्रैक्टिस करके ज़रूर भेजें। हमारे जितने भी नीचे सोशल हैंडल दिख रहे हैं ज़रूर भेजना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं एक एक लेयर को स्प्रेड करते हुए और से हुए हार्ड करते हुए, स्प्रे से अच्छे से हार्ड करते हुए और चॉपस्टिक से इसको बिल्कुल अच्छे से इनसाइड चॉपस्टिक को बेस में लगाने के बाद लॉक कर रहा हूँ। एक एक लेयर को ईजिली तीन से चार बार मैं वेव दे रहा हूँ, यानी कि आप यहाँ देख सकते हो ये जो अभी मैंने पूरा ये पैटर्न क्रिएट किया है, ये मैंने एक ही लेयर से ये पूरा पैटर्न क्रिएट कर दिया। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ सीखने को मिलती है कि जब भी आप ऐसे फिंगर विंटेज यानी फिंगर से हाथों से विंटेज बनाओ तो आप एक से दो लेयर में कितना एरिया कवर कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि आपको ज़्यादा बालों की ज़रूरत नहीं है, आप कम से कम बालों में भी इस तरीके का हेयरडू बना सकते हो। और इस हेयरडू की सबसे बड़ी बात यही है कि आप इसे अगर टिकाना चाहते हो, लॉन्ग लास्टिंग बनाना चाहते हो, तो पतली से पतली लेयर में से बनाएं सो that ये टाइट बने और ये दिखने में बहुत सुंदर लगे। नहीं तो आपको बहुत सारे पिन लगाने पड़ सकते हैं इसको लॉक करने के लिए। यहाँ पे मैं इसको जो लॉक करने के लिए यूज़ कर रहा हूँ चॉपस्टिक ही यूज़ कर रहा हूँ और आप यहाँ पे देखेंगे कि एंड तक ये चॉपस्टिक लगी रहेंगी और ये पूरा का पूरा बन इस चॉप चॉपस्टिक से ही टिक जाएगा। और अगर कहीं पे लूज़ है तो वहाँ हम जूड़ा पिन लगा लेंगे, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि पतले पतले बाल लेके हम विंटेज पैटर्न में इन्हें लॉक कर रहे हैं, जिसकी वजह से इनकी लास्टिंग बढ़ जाती है। और आप देख सकते हो कितने पतले पतले लेयर में ले रहा हूँ। ये बात मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि कभी कभी हम इन्हें ऐसे फैदर बनाते हैं, ऐसे ही विंटेज लुक क्रिएट करते हैं हाथों से, तो हम बहुत मोटी मोटी लेयर ले लेते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जैसे ही हम चॉपस्टिक हटाते हैं और हमारा पूरा का पूरा बन नीचे गिर जाता है। तो अगर आप चाहते हो कि ये टिके और लॉन्ग लास्टिंग बने तो बहुत पतली पतली लेयर लेनी है और उसको बहुत अच्छे से चॉपस्टिक से लॉक करना है, स्प्रे का यूज़ बहुत अच्छे से करना है और टेक्सचराइजिंग तो अच्छे से करनी ही है। अगर कुछ लोग नए हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, टेक्सचराइजिंग कैसे करी जाए, बालों को अच्छी स्टाइलिंग के लिए कैसे रेडी किया जाए, उसके लिए मैं प्रॉपर डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, इस चैनल पर आपको मिल जाएगी। पफ के बारे में सीख सकते हो, तो हर चीज़ के बारे में डिटेल वीडियोज़ आपको मिल जाएगी। यहाँ देख सकते हो दोस्तों कि मैं बीच की तरफ आ गया, मैंने इसको साइड से बनाना शुरू करा, अब मैं मिड में आ गया और अब मैं अदर साइड बनाऊंगा। इसके अंदर आपने एक और चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि जब भी आप इस तरीके का बन बनाते हो तो ये गोल होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। और अगर गोल नहीं हो रहा तो वर्टिकली थोड़े लंबे में बनाओ और बहुत ज़्यादा हाइट पे नहीं जाना चाहिए और बहुत ज़्यादा लो भी नहीं जाना चाहिए, मिड में रहना चाहिए, जिसकी वजह से क्या होता है ये टिकेगा और लास्ट भी करेगा। ये बहुत बहुत ही डिटेल बात बता रहा हूँ मैं आपको, इसका भी आपने बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। तो यहाँ आप देख सकते हो जो मैंने पोनी बनाई थी, यानी जो ब्रेड बना के पोनी के ऊपर पूरी ब्रेड को रैप किया था, ये पूरा का पूरा बन हमारा उसी पे ही टिक रहा है। तो कितना ज़रूरी है कि आपका बेस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। और इस हेयरडू के अंदर मैं एक्सेसरीज़ भी नहीं लगाऊंगा, बिना एक्सेसरीज़ के आपको दिखाऊंगा कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक और लेयर ले ली है। एक लेयर में दो से तीन हमने विंटेज वेव क्रिएट करने हैं, जिसकी वजह से क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लेंथ का यूज़ होगा और जगह बहुत अच्छे से कवर अप होगी और हमें बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा बालों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मगर यहाँ पे जो मैंने एक्सटेंशन का यूज़ किया है, एक तो मुझे आपको सिखाना था, दूसरी बात ये कि आप इसको कभी भी बहुत छोटे बालों में ना प्ले करें, अच्छा नहीं लगता, इसलिए आपको लेंथी हेयर हेयर चाहिए। यानी कि अगर आप इस तरीके का हेयर प्ले करते हो तो आप थोड़े लंबे बालों में करें तो ये बहुत ब्यूटीफुल लगता है। तो आप देख सकते हो मैं लोअर एरिया को भी किस तरीके से लॉक कर रहा हूँ और इसमें जो विंटेज वेव है उसका बहुत अच्छे से ध्यान रख रहा हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हो ऑलमोस्ट मेरी स्टाइलिंग कंप्लीट है, साइड्स भी बन गए, मिड भी बन गए। यहाँ मुझे दो लेयर और बनानी है और दो लेयर के बाद ये पूरी की पूरी स्टाइलिंग कंप्लीट हो जाएगी। और आप देखेंगे, और इसके बाद में इसमें ना फ्रंट पे कोई जूड़ा पिन लगाऊंगा, ना ही मैं बैक में कोई जूड़ा पिन लगाऊंगा। सिंपली प्लेन में स्प्रे के बाद जो हार्ड होने के बाद लुक आती है मैं आपको वो दिखाऊंगा और आप मुझे बताइएगा कैसा लग रहा है ये कमेंट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक लास्ट लेयर हमारी ये रह गई है, सेकंड लास्ट। इसको लॉक करने के बाद मैं आपको फटाफट से दिखाता हूँ कितना अमेजिंग लग रहा है हेयर do. तो यहाँ आप देख सकते हो मैं किस तरीके से लॉक कर रहा हूँ। स्प्रे का बहुत अच्छे से यूज़ करना है, एरियाज़ को अच्छे से लॉक करना है, बेस को अच्छे से पकड़ना है और स्प्रे को जितना ज़्यादा हो सके उतना आप करेक्ट एरिया पे लगाएं, फालतू में इधर उधर उड़ाएं ना। आप देख सकते हो जहाँ मुझे ज़रूरत है मैं वहीं स्प्रे प्लेस कर रहा हूँ, ज़्यादा एक्स्ट्रा कहीं पे भी नहीं उड़ा रहा हूँ। तो आप ये पूरा का पूरा हेयर do मेरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है और अब मैं आपको इस हेयर do को दिखाऊंगा और आप बताना ये कैसा लग रहा है। मैं इसलिए बार बार बोल रहा हूँ बताना, क्योंकि आप लोग हमें कमेंट में इतना मोटिवेट करते हो, इतना अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं आप लोगों के, बट आप ये नहीं बताते कि आपने क्या नया सीखा और ये भी नहीं बताते कि आपको और क्या नया सीखना है। तो
दोस्तों हेयर स्टाइलिंग पूरी तरीके से कंप्लीट है, होप आपको अच्छी लगी हो। तो इसमें कुछ भी नया सीखा है तो अभी के अभी शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबाना सो that जितनी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन है आप तक पहुंचती रहे। लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलो मैं चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो मिलूंगा, तब तक अपना ध्यान रखना। Love you all, take care, bye bye.